Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं अर्चना सिंह आप लोगों का स्वागत करती हूँ U P P S C U P S C mains के इस सिलेबस में, जो कि जनरल स्टडी पेपर वन का पॉइंट नंबर वन चल रहा है। काफ़ी लेंथी सीरीज़ है ये, बट कोशिश करूँगी जल्द से जल्द इसे कंप्लीट करवाऊँ। तो हम लोग कर रहे हैं भारतीय संस्कृति के इतिहास में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक के कला के प्रारूप। इसके अंदर हम लोग विभिन्न शैलियाँ देख रहे थे जो मंदिर स्थापत्य कला में आ, हमारे पास आई थी आ, करीब गुप्त शासनकाल के बाद से। तो उसमें कौन कौन सी शैलियाँ हमने कर ली थी वो हम देख लेते हैं। तो हमने अभी तक यहाँ पर नायक शैली कर ली थी। अब हम करेंगे आज की जो क्लास है उसमें हम करेंगे द्रविड़ शैली, सॉरी हमने नागर शैली कर ली थी, द्रविड़ शैली, नायक शैली और बेसर शैली। आज तीन शैलियाँ हम यहाँ करेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम होयसाल शैली, विजयनगर शैली और पाल शैली करके ये कंप्लीट करेंगे शैलियों मंदिर वाला। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से क्वेश्चन हर साल कुछ ना कुछ पूछा ही जाता है। और आगे आने वाली सीरीज़ में मैं आपको क्वेश्चंस भी दिखाऊंगी कि यूपीपीएससी और यूपीएससी ने किस टाइप के क्वेश्चन इनमें से पूछे हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की द्रविड़ शैली के साथ। नागर शैली मैं आपको पहले यहाँ पे करा चुकी हूँ, तो अब हम आज द्रविड़, नायक और बेसर करेंगे और होयसाल, विजयनगर और पाल शैली नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो ये कंप्लीट हो जाएगा मंदिर वास्तुकला की विभिन्न शैलियाँ। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि जो द्रविड़ शैली है इसके बारे में। द्रविड़ शैली जो थी वो चोल शासकों के संरक्षण में दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली को शैली के माध्यम से सैकड़ों मंदिर बनवाए गए थे और इसमें चोल के साथ साथ पल्लव शासक भी शामिल थे। इन्होंने भी कई मंदिरों का निर्माण किया और काफ़ी कुछ बदलाव के साथ द्रविड़ शैली को अपनाया। यही चोल और पल्लव शासकों की जो शैलियाँ थी मंदिर निर्माण की, इन्हीं को कहा जाता है द्रविड़ शैली। तो इस द्रविड़ शैली की क्या क्या विशेषताएं थी इनके बारे में, क्योंकि मेन विशेषताओं के ऊपर ही क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले हम विशेषता देख लेते हैं। तो पहली विशेषता थी कि जो मंदिर थे वो ऊंची चार दीवारी से घिरे हुए थे, नागर मंदिरों के विपरीत। नागर मंदिरों में चार दीवारियां नहीं होती थी और यहाँ पर थे द्रविड़ शैली के मंदिर चार दीवारी से घिरे होते थे। तो ये आप अंतर के रूप में भी यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक ऊंचा प्रवेश द्वार जिसे गोपुरम भी कहा जाता था। तो सामने की दीवार जब भी चार दीवारी जो घिरी हुई होती थी उसमें एक इस टाइप से प्रवेश द्वार होता था, इसको हम गोपुरम कहते थे द्रविड़ शैली में। नेक्स्ट है पंचायतन शैली का निर्माण। मतलब जैसे कि नागर शैली में भी किया जाता था कि एक मुख्य उसकी मूर्ति होती थी देवता की, बाकी चार जो हैं वो अलग-अलग देवी देवताओं की मूर्तियां होती थी। तो इसका ये भी कह सकते हैं कि इसमें एक प्रधान मंदिर होता था और बाकी चार जो गौण मंदिर होते थे। तो ये पंचायतन शैली होती थी। नेक्स्ट हम करेंगे पिरामिड नुमा शिखर या विमान इसे कह सकते हैं इसमें। तो यहाँ जो शिखर होते थे द्रविड़ शैली मंदिर में वो पिरामिड के तरह होते थे, इस टाइप से कुछ होते थे और इसमें घुमावदार नहीं बोल होते थे ये, बल्कि ऊपर की तरफ सीधे होते थे और इसी शिखर को विमान कहा जाता था। पिरामिड नुमा जो शिखर होते थे इन्हें विमान कहा जाता था। मुख्य मंदिर के शीर्ष पर विमान होते थे। जो एक मुख्य मंदिर होता था और चार गौण मंदिर होते थे। जो मुख्य मंदिर होता था उसके शीर्ष पर है वो विमान होता था। और ये नागर मंदिर के कलश के समान है। जैसे आपने नागर मंदिर में इस टाइप में यहाँ पर ऊपर गोल कलश टाइप में देखा होगा, तो इसी तरह से यहाँ पर विमान होता था जो पिरामिड नुमा शिखर होता था, गोलाकार नहीं होता था, तिकोना होता था, जैसे मैंने ये बताया इस टाइप से। नेक्स्ट हम बात करेंगे गर्भगृह के प्रवेश द्वार पर यहाँ पर द्वारपाल, मिथुन या यक्ष की मूर्तियां लगाई जाती थी। मतलब कि जब भी या गर्भगृह होता था जहाँ से हम एंटर करते थे वहाँ पर द्वारपाल लगे होते थे। आपने देखा द्रविड़ शैली के अगर की कोई मंदिर देखे होंगे तो उसमें देखा होगा मिथुन की मूर्तियां होती थी और यक्ष की मूर्तियां होती थी। नेक्स्ट हम बात करेंगे मंदिर में जलाशय की उपस्थिति होती थी। मंदिर जो होता था वहाँ बीचों बीच जलाशय होता था। ऐसी हमने नागर शैली में देखा था कि मंदिरों में जलाशय नहीं पाया जाता था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग। ये आप देख सकते हैं द्रविड़ शैली के मंदिरों का। आप इसे रफ स्केच भी बना के एग्जाम में प्रेजेंट कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो ये ये विमान इसे कहा जाएगा, इसे बीच में अंतराल होता है, ये सभा कक्ष होता था, ये गोपुरम जहाँ जो दरवाजा होता है, ये उप मंदिर, चार उप मंदिर, एक दो तीन और ये चार आपको ये उप मंदिर दिखाई दे रहे हैं। ये मेन मंदिर है आपका, गर्भगृह जिसे कहेंगे, और यहाँ पे जलाशय। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे और द्रविड़ शैली का एक नॉर्मल रफ स्केच बना के आएंगे तो एग्जामिनर बहुत अच्छे मार्क्स देगा आपको। चलिए आगे बात करते हैं उदाहरण की इसमें। तो इसमें उदाहरण है तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर और गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर। ये दो एग्जाम्पल आप इसमें डाल सकते हो। नेक्स्ट नायक शैली की बात करेंगे। तो नायक शैली जो थी मुख्यतः सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच नायक शासकों के अधीन मंदिर वास्तुकला की जो नई शैली विकसित हुई इसे कहा गया नायक शैली। इसे मदुरई शैली भी कहा जाता है। तो ये आप याद रखेंगे कि अगर मदुरई शैली के बारे में पूछा तो भी आप यही लिखोगे। ये वास्तुकला की दृष्टि से जो है द्रविड़ शैली के समान ही दिखाई देता था, लेकिन ये काफ़ी व्यापक रूप में फैला हुआ था और कि इसकी काफ़ी अनूठी विशेषताएं भी थी द्रविड़ शैली से जो थोड़ा सा अलग थी, तो उसके बारे में हम देख लेते हैं आगे।
कुछ विशेषताएं यहाँ पर द्रविड़ शैली के हिसाब से लिखनी है, बट कुछ हैं जो थोड़ी सी चेंज है तो वो यहाँ पर लिखेंगे कि बरामदे के साथ साथ जो गर्भगृह के चारों ओर एक बड़े गलियारे का निर्माण किया गया जिसे प्रकरण कहा जाता था। बड़ा बड़ा सा जो गलियारा होता था इसे प्रकरण कहा जाता था। छतदार प्रदक्षिणा पथ का निर्माण होता था। अभी तक हमने देखा कि जो भी प्रदक्षिणा पथ होते थे वो ओपन होते थे, खुले हुए होते थे, बट यहाँ छतदार प्रदक्षिणा पथ होता था। नेक्स्ट हम बात करेंगे गोपुरम सबसे बड़ा हमने देखा नायक शैली में, तो ये वन लाइनर क्वेश्चन फैक्ट में भी आ सकता है कि सबसे बड़ा गोपुरम कौन सी मंदिर शैली का होता था, तो ये नायक शैली का सबसे बड़ा गोपुरम होता है। मदुरई के जो मीनाक्षी मंदिर है उसका जो गोपुरम है दुनिया का सबसे ऊंचा गोपुरम कहा जाता है। और गोपुरम की कला नायक शैली के में ही अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची थी। बड़े बड़े भव्य गोपुरम नायक शैली के अंतर्गत ही बनाए गए थे। और मंदिरों पे नायक शैली के अंतर्गत ही बारीक बारीक नक्काशी, बहुत ही बहुत बारीक नक्काशी यहाँ पर की जाती थी। उदाहरण मेनली अभी हमने दिया मदुरई का मीनाक्षी मंदिर, आप देख सकते हो कितना भव्य मंदिर है, इसमें बीच में जलाशय भी है, तो काफ़ी चीज़ें द्रविड़ शैली से भी यहाँ मिलती जुलती हैं और कुछ नायक शैली की अपनी विशेषताएं भी हैं, तो दोनों को इंक्लूड करके आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम अपने बेसर शैली की। बेसर शैली जो था वो सातवीं शताब्दी के मध्य चालुक्य शासकों के अधीन विकसित हुआ था। और आ, मंदिर इस निर्माण की जो कला है बेसर शैली, इसको कर्नाटक शैली भी कहा जाता है। तो अभी आपने देखा कि नायक शैली को मदुरई शैली कहते हैं और बेसर शैली को कर्नाटक शैली कहते हैं। तो ये वन लाइनर फैक्ट में भी याद रखेंगे आप लोग। बेसर शैली जो होती है वो नागर और द्रविड़ की मिश्रित शैली है और दोनों की विशेषताएं इसमें समाहित होती हैं। तो ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि नागर और द्रविड़ की मिश्रित शैली को क्या कहा जाता है, तो बेसर शैली या कर्नाटक शैली भी कहा जाता है। चलिए इसकी विशेषताओं पर ध्यान देते हैं। तो जो बेसर की है, सॉरी जो नागर की है और जो द्रविड़ की है, दोनों की मिक्स करोगे तो आप बेसर शैली की विशेषताएं देख पाओगे, बट कुछ एक्स्ट्रा भी होती हैं जिसके बारे में बात करते हैं। तो इसके जो प्रदक्षिणा पथ होते थे वो खुले होते थे, जैसे कि आपने अभी देखा था नायक में नायक के प्रदक्षिणा पथ छतदार होते थे, यहाँ पर ये प्रदक्षिणा पथ खुले हुए होते थे। और यहाँ खंभों, दरवाजों और छतों पर बारीक नक्काशी से इसे सजाया गया था। ये आप देख सकते हो डोड्डा बसप्पा मंदिर, ये दम्बल का है। तो यहाँ पर जिस हिसाब से आपको नक्काशी दी गई है उस हिसाब से आप लिखोगे। इसके अलावा और आप उदाहरण में लिख सकते हो कि एक तो दम्बल का डोडा बसप्पा मंदिर जो अभी मैंने आपको दिखाया था, और एहोल का लाडखा मंदिर वो भी है यहाँ पर बेसर शैली का उदाहरण, और बादामी के मंदिर, इस टाइप के जो मंदिर हैं ये सारे बेसर शैली के मेन उदाहरण हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आज तीनों शैलियाँ हमने ख़त्म कर दी। मैं कल ही नेक्स्ट लेसन अपलोड कर दूंगी ताकि इस मंदिर का जो शैलियों का चैप्टर ख़त्म हो, उसके बाद मैं सल्तनत काल की जो विभिन्न शैलियाँ हैं वो लेकर आऊँगी यहाँ पर। इसके अलावा और अगर बीच में कोई पॉइंट आपको लग रहा हो कि ऐड करना है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, तो मैं ऐड उसको कर दूँगी।
तो आज के लिए बस इतना ही। मेरे चैनल को ऐसे ही देखते रहिए। Please like share and subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching success manch.